दोस्तों, गुड़हल एक ऐसा plant है जो साल भर ही फ्लावरिंग करता रहता है। एक तो ये होते हैं देसी, जो कि ज़मीन में अगर लगे हों तो ये साल भर फ्लावरिंग देते हैं और भर भर के फ्लावरिंग देते हैं। काफ़ी सुंदर भी लगते हैं इनके फ्लावर और काफ़ी तरह के भी आते हैं, single petal, double petal, multi petals. और एक आते हैं हाइब्रिड। देसी जो होते हैं वो विंटर में थोड़ा सा डॉर्मेंसी में जाते हैं अगर पॉट में लगे हों तो। ज़मीन में तो ये फिर भी चलते रहते हैं, लेकिन पॉट में थोड़ी इन्हें प्रॉब्लम होती है। लेकिन जो hybrid gudhal होते हैं वो होते ही विंटर के लिए है, विंटर में काफ़ी अच्छी वो फ्लावरिंग करते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं शेयर करूंगी कि किस तरह से गुड़हल के plant को हम विंटर में फ्लावरिंग के लिए बूस्ट करें, किस तरह से हम उन्हें तैयार करते हैं। तो देखिए, जो भी plant है हमारे पास, हम उनकी रिपोर्टिंग कर देते हैं, थोड़ी बहुत इनकी रूट्स हटा के इसमें अच्छे से कंपोस्ट ऐड करके और इनकी रिपोर्टिंग कर देते हैं। और साथ में करनी होती है थोड़ी-थोड़ी प्रूनिंग। प्रूनिंग करने से हमारा जो plant है वो मल्टी ब्रांचेस निकालेगा, जितनी ज़्यादा ब्रांचेस होंगी उतने ही ज़्यादा फ्लावर लगेंगे। तो मैंने अपने प्लांट्स की कुछ टाइम पहले रिपोर्टिंग और प्रूनिंग कर दी है। प्रूनिंग हमें plant के साइज़ के अकॉर्डिंग करनी है। अगर हमारा plant बहुत बड़ा है तो हम अच्छी खासी प्रूनिंग कर सकते हैं और प्रून किए हुए जो भी कटिंग्स निकलती है हम उनको भी लगा सकते हैं, उनकी कटिंग भी हम इस टाइम पे इजीली लगा सकते हैं। और अगर हमारा plant छोटा है तो हम उनकी सिर्फ थोड़ी थोड़ी सी पाँच छः इंच की टिप कट करेंगे ताकि वहाँ से मल्टी ब्रांचेस निकले और हमारा जो plant है वो अच्छी फ्लावरिंग कर सके। एक और बात यहाँ पे मैं शेयर करूँगी कि जब हम plant अगर ख़रीद के लाते हैं तो उस पर इस तरह की basket लगी हुई आपने कई बार देखा होगा और अक्सर ये गुड़हल के plant पे होती ही है। कई लोगों को ये होता है मन में कि इसे निकालना है या नहीं निकालना है। कई लोग इसे निकालते हैं और फिर plant को रिपोर्ट करते हैं, plant डेड हो जाता है। इस तरह के कई क्वेश्चंस आते रहते हैं गुड़हल के plant पे। तो फ्रेंड्स, अगर आप gardening में नए हैं और रिपोर्टिंग कर रहे हैं तो मैं यही कहूँगी कि अगर plant जो है ब्लैक सॉइल में लगा है, रेड सॉइल में नहीं है, तो आप उसकी रिपोर्टिंग एज it कर दें, जैसा आप plant ला रहे हो वैसे कर दें। सॉइल अगर आपको अच्छी नहीं लग रही है तो आप 90% तक सॉइल को हटा दीजिए, लेकिन इस basket सहित ही plant को लगा दीजिए, रिपोर्ट कर दीजिए। अपनी जो आप सॉइल ready करोगे उसमें रिपोर्ट करिए। ये basket किस वजह से होती है? ये basket को मैंने पूछा था एक नर्सरी वाले से, उसने कहा था कि क्योंकि ये plant हम बाहर से लाते हैं, ट्रांसपोर्ट में इधर उधर होते हैं प्लांट्स, इसलिए उन्हें छोटी सी basket में लगाया जाता है ताकि प्लांट्स की जो रूट्स हैं वो बहुत ज़्यादा हिले डुले ना। इस वजह से हम इसे छोटी basket में लगा के और फिर उसे पॉली बैग में रिपोर्ट करते हैं। सिर्फ यही रीज़न होता है छोटे से plant को basket में लगाने का।
और ऐसा कुछ भी नहीं है कि basket me lga plant survive नहीं करता। आप मेरा ये plant देखिए, काफ़ी अच्छी ग्रोथ किया है। मैंने इसकी प्रूनिंग भी कर चुकी है, इसकी कटिंग भी मैं आपको दिखाऊंगी और अभी भी मैंने इसे basket सहित ही लगा दिया है। अगर plant आपको अच्छी कंडीशन में नहीं लग रहा है तो आप उसे एज it ही लगा दें, या फिर आप gardening में नए हो और आपको रिपोर्टिंग करना इतना अच्छे से नहीं आता है तो आप उसे basket सहित लगाएं। जब आपका plant अच्छे से सेट हो जाए तब आप उसको रिपोर्ट करेंगे दोबारा, तब आप उसकी basket को कट कर सकते हैं। मैंने एक plant से कट किया और दूसरे से नहीं कट किया था। यहाँ पे देखिए, ये भी मेरा एक gudhal का ही plant है, ये मिनिएचर gudhal का है। ये भी विंटर में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करेगा। वैसे तो ये साल भर ही फ्लावरिंग करता है। अभी भी मैंने इसमें से एक फ्लावर उतारा और इसमें कलियां भी बनी हुई हैं काफ़ी सारी, और इसकी भी मैं प्रूनिंग कर चुकी हूँ थोड़ी थोड़ी। यहाँ पे एक मुझे मिलीबग दिख रहा है। gudhal में ये समस्या भी काफ़ी आती है। मैं जल्दी इस पे भी एक वीडियो लेके आऊँगी कि कौन सा मैं स्प्रे करती हूँ जिससे gudhal के plant पे ये ना लगे। तो देखिए, जब मैंने इनकी प्रूनिंग करी थी तो इनकी कटिंग्स को मैंने इससे पानी में डाल के यहीं टेरेस में ही कहीं शेड पे रख दिया था। इसकी जितनी भी कलियां थी मैंने नहीं हटाई थी। अच्छा बड़ा फ्लावर भी खिला था, इसकी एक बड़ी सी कली भी थी और बहुत अच्छा सुंदर सा फ्लावर खिला था ऐसे ही पानी में रखे रखे। तो अगर आप नए हैं और आपको कटिंग लगाने में दिक्कत आती है, आपकी कटिंग सक्सेस नहीं होती है, तो आप इस तरह से पानी में कटिंग लगाइए। कुछ दिन तक आप कटिंग को कट करके सिंपल ही एक पानी में, किसी भी बॉटल में पानी भर के और रख दीजिए। देखिए इसमें फ्लावर भी खिले हैं और वो फ्लावर एक ही दिन में क्योंकि स्पेंड हो जाते हैं तो वो इसी में गिर भी गए हैं। तो देखिए इस तरह के हो जाएंगे सात आठ दिन में। इसमें वाइट वाइट स्पॉट इस तरह के दिखेंगे आपको, वाइट वाइट से जो ये दाने हैं ये इनकी रूट्स होती है। अब ये दानों के बाद ये रूट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये कोई कीड़े नहीं है, मिलीबग जैसे दिख रहे हैं, लेकिन ये <laughs> रूट्स हैं इनकी। और इस तरह से दाने आने के बाद ये कटिंग काफ़ी जल्दी लग जाती है। आप चाहे तो ऐसे भी लगा सकते हैं और चाहे तो कुछ दिन और वेट। तो देखिए जितनी भी कटिंग मैंने पानी में डाली थी सब में ही दाने आ गए हैं, किसी में कम किसी में ज़्यादा। और धूप की वजह से शायद ठीक से मैं आपको दिखा नहीं पा रही हूँ। ये देखिए, तो इनको अब हम ऐसे भी मिट्टी में लगा सकते हैं अलग से छोटे पॉट में। मैं अभी इसी पॉट में आपको लगा के दिखाऊंगी और कुछ कटिंग्स को मैं अभी रहने दूंगी पानी में, मेरे पास पॉट ready नहीं है। उनको मैं बाद में जब मेरे पास पॉट ready कर लूँगी मैं मिट्टी भर के, तो फिर लगा लूँगी। तो ये देखिए, जब कटिंग को हमें मिट्टी में लगाना है तो हम इसकी कुछ नीचे की पत्तियां और हटा लेंगे और इसकी कली को भी, कलियों को भी हटा सकते हैं, ताकि जो कटिंग है वो सिर्फ रूट को डेवलप करने में अपनी एनर्जी लगाए। ये तो मुझे पानी में रखनी थी तो मैंने इन्हें ऐसे ही रख दिया था।
तो इस तरह से हम गुड़हल की प्रूनिंग करके उसे भी बूस्ट कर सकते हैं फ्लावरिंग के लिए और इसकी कटिंग्स को भी हम ready कर सकते हैं। काफ़ी सारे हमारे plant ready हो जाएंगे। इस तरह से डबल डबल फ़ायदा होता है हमारा। और हर सीज़न के आने से पहले हमें सीज़न के जो भी plant होते हैं उनको कुछ ना कुछ वर्क करके ready करना ही होता है। तो आज का वीडियो मैंने सोचा gudhal पे शेयर कर लूँ, क्योंकि gudhal काफ़ी सुंदर लगते हैं विंटर में, फ्लावरिंग इनकी काफ़ी अच्छी होती है। तो देखिए ये मैंने सिंपली इसी पॉट में मिट्टी में गड़ा दिया एक कटिंग। कितनी आसानी से वो कटिंग इसके अंदर घुस गई, क्योंकि मिट्टी हमारी जो है काफ़ी पोरस बनी हुई है। और यहाँ इसे भी मैं इस ऐसे ही डाल दूँगी। देखिए जितना वाइट वाइट दाने वाला पोर्शन था सारा का सारा मैंने अंदर डाल दिया है और इसके ऊपर से कली को भी हटा दिया है। अब ये जो बाकी की कटिंग्स हैं इनको अभी मैं इसी बॉटल में थोड़ा सा इसका पानी चेंज करके और दोबारा से लगा लूँगी। अभी बीच में जब बारिश हो गई थी तो इस बॉटल में अभी काई भी जम गई है, उसे मैं थोड़ा वॉश करके दोबारा से लगा दूँगी। तो देखिए बॉटल पानी को साफ़ करके मैंने दूसरे पानी में ये कटिंग दोबारा से रख दी है और कुछ दिन के बाद फिर मैंने मिट्टी में लगा लूँगी। इसका फ्लावर और पीली पत्तियों को हम हटा लेंगे और थोड़ा सा शेड में रखना है जब भी हम इसे रखेंगे। तो दोस्तों ये था gudhal को ready करने पे वीडियो। उम्मीद है आपने पसंद किया होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। Bye, happy gardening.